विगंतिनों पुलिस अधिक्षक कार्याला में घमापुर निवासी महिला के द्वारा अपने पती सहित अपने सस्रालियों जनों के उपर दहेच के लिए प्रतारित किये जाने के साथ मारपीड जैसे कई गंभीर आरोप लगाते हुए पुलिस अधिक्षक को शेकायत पत्र स प्रतारित नहीं किया गया है बलकि पत्नी के द्वारा हमेशा कई चीजों की डिमांड की जाती थी जैसे कालोनी में मकान सहित अन्यकारियों के लिए परिवार पर दवाव बनाये जाता था साथ ही जानकारी देतुए बताया कि हमारे द्वारा भी थाना घमापुर में मामले की जाज के लिए आवेदन सौपा गया है और उस दिन के CCTV रिकार्डिंग भी सौपी गई है जिस दिन महिला ने अपने साथ होई मारपीट का आरोप लगाया है साथ ही महिला के द्वारा अपने उपर लगाये अरोपो को बेबन्याद बताया है जो वो रात में 11 बजे रूम के अंदर हुई थी उसके बास डारेक्ट वो सवेरे साथ बच के 57 मिन में रूम से बाहर आई है और जो उसमें बताया कि रात में 12 बजे जबकि ऐसे कोई गटना गटिस हुई नहीं और हमने आस तक कभी बिसे दान दहिश को ले कभी कोई किसी पर की बात विबात की इस्तिती बनी ही नहीं है उसके मेरे पास लिस्ट है जो उनके दोरा समान दहिश दिया गया था जबकि उसमें F.I.R. जो उनने डर्च करवाई है जो कि बिना बिवेशना की दर्च कराई गई है उसमें मेरे बयान भी नहीं लगए ना मेरे परिवार की बयान लिए गए है जीड़े से दो बज़े की बीच में तो इनने कैमरे बंद कर दी है और इनके घर वाले सभी लोग आए घर और घर से पुरा समान सोना चांदी जेवर कप्टे लट्टे सभी चीज़ ने निकाली अपने घर के लोग उबला इनके घर के लोग अंदर गए हैं हमने पड़ो सब्सक्राइब कर देखें के सुचना देने के लिए तो वह थाने बैटके मामना दज करवा दी हम जांच कर रहे हैं आप भी आविदन दो तो हमने त्याई साब को दांच कर आविदन भी दिया है कि आप जांच करें हमाई घर में चोरी हुई है लेकिन उसके भी जांच नह कि यह साधी में किसी प्यार का क्या हम लोगों की साधी हो सब्सक्राइब कोई जिकर नहीं होता कभी पर उसके बाद भी उनने यह आरूप लगा गया है टोटल बेगुनियाद है जबकि नेहा डोंग रहे उनकी ममी सीमा डोंग रहे उनके पता जी अनिल डोंग रहे इनके कि वह क्लाउनी में नो रहेंगे और हमको इनके साथ नई रहना 12,000,000 रुपए की मांग की गई हमको नहीं रहना तो आप कर रहना तो अपको पड़ा संब कर दो और हम ने जो समान दिया हमको पुरा समान वापस कर दो हम मामला भी खतम कर वा दिगे